नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करते हैं आपके अपने चैनल ज्योतिष जतन में। आज के वीडियो में हम आपको बता रहे हैं बुधवार के दिन भगवान गणेश के दो उपाय जिसे आप प्रयोग करेंगे तो आपको अचानक धन की प्राप्ति होगी और इसके साथ व्यापार नौकरी में भी अच्छी सफलता प्राप्त होगी। बुधवार का दिन भगवान गणेश को समर्पित है। इस दिन किए जाने वाले उपाय कभी भी खाली नहीं जाते। धन वृद्धि, सुख समृद्धि, व्यापार वृद्धि के लिए बुधवार का दिन बहुत ही शुभ और मंगलकारी होता है। विष्णु पुराण के अनुसार भगवान गणेश के जो भी व्यक्ति उपाय करता है तो भगवान गणेश के साथ माता लक्ष्मी भी उनके घर दौड़ी चली आती है। भगवान गणेश के और माता लक्ष्मी के उपाय करने वालों को कभी अनिष्ट का डर नहीं रहता है। गणेश जी को विघ्नहर्ता कहा जाता है। ऐसा माना जाता है बुधवार के दिन गणेश जी की पूजा की जाए तो जीवन में सारे संकट दूर होते हैं और जीवन में सुख समृद्धि बनी रहती है। इन उपायों को आजमाने से व्यक्ति की आर्थिक स्थिति बेहतर हो जाती है। आज के वीडियो में हम आपको दो महत्वपूर्ण उपाय बता रहे हैं जिसे बुधवार को आजमाने, जिसे घर में धन संपत्ति में भारी बढ़ोतरी होती है, काम धंधे कारोबार नौकरी में अच्छी सफलता प्राप्त होती है। बस जरूरत है लगन और विश्वास की। तो चलिए शुरू करते हैं व्यापार वृद्धि, धन वृद्धि, जीवन में सफलता प्राप्त करने के लिए भगवान गणेश के मंगलकारी दो उपाय। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी दर्शकों से अनुरोध करते हैं कि यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को चालू करें जिससे चैनल के वीडियो आप तक तुरंत पहुंचते रहे। सबसे पहला उपाय, बुधवार के दिन सात साबुत कौड़ियाँ, सफेद रंग की कौड़ियाँ और मुट्ठी भर साबुत हरे मूंग और सिंदूर को लेकर इन सारी चीज़ों को एक हरे रंग के वस्त्र में बांधकर पोटली बना लें। बाद में उस पोटली को अपने घर व्यापार स्थल के चारों तरफ चक्कर लगवाएं और अपनी मनोकामनाओं भगवान गणेश से कहें। बाद में चुपचाप मौन रहकर किसी भी हनुमान मंदिर की सीढ़ियों पर यह पोटली रखकर आ जाएं। इस प्रयोग का किसी को पता नहीं लगना चाहिए, गुप्त रूप से करना है। चार बुधवार तक यह प्रयोग करने से घर में धन की आवक बनी रहेगी, घर में पैसों की बरकत होगी। दूसरा उपाय बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसके लिए एक जटा वाले नारियल पर हरे रंग का वस्त्र लपेट लें सबसे पहले। बाद में हरे रंग का 24 इंची का धागा लेकर उसमें पांच गांठें लगा लें, गांठें थोड़ी थोड़ी दूरी पर लगा लें। फिर उस धागे को नारियल पर लपेट दें, हरे कपड़े के ऊपर सरकने वाली गांठ लगाकर बांध दें लपेट कर। पांच गांठें इसलिए लगानी है क्योंकि पांच का अंक बुध ग्रह का प्रतीक होता है और बुध ग्रह के अधिपति देव गणेश जी महाराज ही है। अब उस हरे वस्त्र और हरा धागा लपेटा नारियल किसी गणेश मंदिर में ले जाकर दो लड्डू प्रसाद के साथ गणेश भगवान को अर्पण करें। ध्यान रखने वाली बात यह है कि जो हरे रंग का धागा नारियल पर लपेटा था उसे खोलकर अपने घर ले आएं।
और उस धागे को अपने व्यापार स्थल, दुकान के गले में पैसे रखने की अलमारी में कहीं भी, भी रख सकते हो, रख दें। इस प्रयोग से भगवान गणेश की कृपा से व्यापार नौकरी में भारी सफलता मिलती है, घर में धन संपत्ति के भंडार भर जाते हैं और कर्जों से मुक्ति मिलती है। इसी के साथ हम आज के वीडियो से विराम लेते हैं। जय राम जी की, जय माता की।